Hello guys, welcome back. So guys, जैसा कि आप लोगों को पता है कि जब से इंडियन गवर्नमेंट ने 59 चाइनीज ऐप्स को बैन किया है, को प्ले स्टोर से डिलीट किया है, तब से लाइक इंडिया में डेली हंड्रेड्स ऑफ नए ऐप आ रहे हैं, नए ऐप लॉन्च हो रहे हैं। सो गाइज, हमें नहीं पता कि कौन सा ऐप चाइनीज है, कौन सा ऐप किस कंट्री का है। सो गाइज, मतलब मेरे काफ़ी फ्रेंड्स मुझे सजेस्ट कर रहे थे कि मुझे उससे रिलेटेड लाइक वीडियोस बनानी चाहिए जिसमें कि मैं ऐप को बताऊं कि ये ऐप चाइनीज़ है या नहीं है, या किस कंट्री का है, ये हमारे मेड इन इंडिया है या नहीं। सो गाइज, मैं आज एक ऐसी ही वीडियो लेके आया हूं जिसके अंदर कि मैं MX Taka Tak app के बारे में बताऊंगा कि वो ऐप किस कंट्री से बना हुआ है। एंड गाइज, होप आप लोग उस वीडियो को, इस वीडियो को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि लाइक मतलब यार ये काफ़ी ज़रूरी है कि जितने भी ऐप बने हम हमने हमारे मेड इन इंडिया ऐप्स को प्रमोट करें, ताकि जो भी उनसे इनकम होगी वो हमारे इंडियन गवर्नमेंट के पास ही रहे, हमारे यहाँ पर इंडियन भाइयों को जॉब मिले। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं टकाटक ऐप के बारे में बनाने जा रहा हूँ, सो सपोर्ट करिएगा गाइज। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं।
पहले मैं ओपन कर लेता हूँ MX Taka Tak app की यूआई को, यानी कि यूआई बोले तो यूजर इंटरफेस को। सो गाइज, आप जैसा कि देख पा रहे हैं अभी हम यूआई पे हैं, इसके इंटरफेस पर है, जो कि सिमिलर है बिल्कुल टिकटॉक की तरह। तो लाइक टिकटॉक में जैसे यहाँ पर होम होता है, एक्सप्लोर होता है, प्लस नोटिफिकेशन, मी, सो सब कुछ भाई कंप्लीटली सेम है। और मैं आपको बता दूं कि लाइक चिंगारी ऐप भी बहुत सारे ऐप आए हैं यार, सबका ही यूआई बिल्कुल टिकटॉक की तरह कॉपी किया गया है। सो गाइज, एनी कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें यूआई से।
भाई, मम्मी बुला रही है।
सो अभी हम देखते हैं कि होम बटन बेसिकली यहाँ पर जितनी भी वीडियोस चलती रहती है वो सारी वीडियोस होती है। उसके बाद एक्सप्लोर, अगर आप कुछ देखना चाह रहे हैं अलग से, लाइक काफ़ी जितने भी आपके फॉलोअर्स हैं उनकी वीडियोस आपको यहाँ पे मिल जाती है। प्लस बटन आपको कोई भी वीडियो अगर आप अपलोड करना चाह रहे हैं तो उसके लिए है यहाँ पर। एंड नोटिफिकेशन का काम है, जिसको आपने लाइक फॉलो कर रखा है, अगर उन्होंने कोई वीडियो अपलोड की है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। तो मैंने इस कुछ लॉगिन नहीं किया हुआ अभी। सो, उसके बाद मी का ऑप्शन आता है। तो गाइज यहाँ पर आपने जो भी वीडियो अपलोड की है, अगर आप अपनी कोई अपनी वीडियो अपलोडेड वीडियोस को देखना चाहते हैं तो ये उसके लिए अवेलेबल है। सो गाइज ये थी इसकी यूआई की बात। अब देखते हैं इसका डेवलपमेंट की, इसका बेसिकली डेवलपमेंट हुआ कहाँ से, ये मेक इन इंडिया है या नहीं है। सो गाइज ये MX Taka Tak app है, तो आपको इसका डेवलपमेंट देखने के लिए आना है प्ले स्टोर के ऊपर। एंड प्ले स्टोर पे जैसा कि मैं आप देख पा रहे हैं कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, तो अब यहाँ पर नीचे आते हैं, इसके डेवलपर, ये ऐसा डेवलपर कॉन्टैक्ट होता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर जो एड्रेस है वो Andheri Kurla road, Andheri east, Mumbai. So guys इसका जो डेवलपमेंट का एड्रेस है वो मुंबई का है। सो डेफिनेटली यार अगर जब मुंबई का इसका डेवलपमेंट का एड्रेस है तो ये इंडिया में ही बना है। सो, ये मतलब एक तरह से पहचान है, आप किसी भी ऐप को देख सकते हैं जो भी लाइक ऐप प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, तो उसका डेवलपमेंट जहां भी जिस लोकेशन से इसको होस्ट किया जाता है वहां का ही होता है। एंड इसमें मतलब कोई भी मिस्टेक नहीं हो सकती, ये डेफिनेटली जहां से होस्ट हुआ होता है वहां का ही होता है। सो, उसके बाद गाइज अगर बात करें हम इस ऐप की डाउनलोड की, तो गाइज टेन मिलियन प्लस ये ऐप डाउनलोड हो चुका है, फोर पॉइंट वन इसकी रेटिंग है एंड एटीन थाउजेंड प्लस लोग इसको रिव्यू कर चुके हैं। दूसरा गाइज अगर आप, आप इसकी बात करेंगे इसकी डेवलपमेंट की, तो गाइज आप देख सकते हैं इसके जो ये स्क्रीनशॉट्स दिए हुए हैं उसके अंदर भी आपको इंडिया का फ्लैग दिख रहा होगा। सो गाइज डेफिनेटली मतलब इंडिया में बना है इसीलिए इंडिया का फ्लैग, अगर किसी दूसरी कंट्री में ये बना होता तो डेफिनेटली यहाँ पर इंडिया का फ्लैग आपको नहीं मिलता।
सो गाइज ये थी आज की वीडियो, होप आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रही होगी। एंड गाइज uh, मैं मतलब आगे भी इस तरह की काफ़ी वीडियोस अपलोड करने वाला हूं, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो आई होप गाइज आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रही होगी and thank you guys for watching the video and stay tuned up with edu vaani.